सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे दो ऐसे multi bagger mid cap stock के बारे में। दोनों स्टॉक में आज के दिन बहुत बड़े अपडेट निकल के आ चुका है। सो इन स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे एंजल वन लिमिटेड के बारे में। सो एंजल वन लिमिटेड एक बहुत फंडामेंटल, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बहुत शानदार कंपनी है। सिर्फ इतना ही नहीं, ये कंपनी आने वाले टाइम में दो हज़ार पच्चीस दो हज़ार तीस तक ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बन सकता है। ये सारे पॉइंट मैं डिटेल में और लॉजिक के साथ बताऊंगा और साथ साथ इतना भी मैं ज़रूर बताऊंगा जो आपको फ्राइडे के दिन, कल के दिन आपको जी इतने शानदार तेज़ी देखने को मिला, साथ साथ जो क्लोजिंग है वो भी टॉप पे, तो उम्मीद है अगर मंडे के दिन बाजार में अच्छे खासे गैप अप ओपन रहा तो ये तेज़ी भी आपको अच्छे खासे कंटिन्यू होते हुए देखने को ज़रूर मिल सकता है। और इसका टारगेट क्या हो सकता है सारे पॉइंट में डिटेल में और लॉजिक के साथ बताऊंगा। सो चलिए एक एक करके हम सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को कवर करता हूँ। सो, सबसे पहले बात करें कंपनी के बैलेंस शीट के बारे में। सो बैलेंस शीट अगेन मैं कह रहा हूँ दोस्तों, यही डेटा आपको बताएगा कि आने वाले टाइम में कंपनी कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और कितनी ज़्यादा ग्रोथ करने वाले हैं। सो अगर बात करें कंपनी के रिजर्व, सो रिजर्व दोस्तों एक तरह से आप बोल सकते हो सेविंग्स, अब ऐसा बोल सकते हो कि सेविंग्स अमाउंट है जो कि आने वाले टाइम में अगर कंपनी को कोई प्रॉब्लम होता है तो इस रिजर्व्स को निकाल के वो कंपनी के जो प्रॉब्लम है उसको वो सॉर्ट आउट कर सकता है। सो रिजर्व दोस्तों जो आप इनकम करते हो, जो कंपनी इनकम करते हैं, इनकम से जो प्रॉफिट कमाते हैं उस प्रॉफिट का थोड़े से हिस्सा रिजर्व में डाला जाता है। अगर रिजर्व लगातार ग्रो हो रहा है यानी कि कंपनी के बिजनेस लगातार हमें ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। सो अगर बात करें पहले, आज से पाँच साल पहले तीन सौ सत्तर करोड़ के आसपास तो रिजर्व थे, फिर चार सौ करोड़, फिर पाँच सौ करोड़, फिर हज़ार करोड़, अब दोस्तों पंद्रह सौ करोड़ के आसपास। यानी कि आप खुद एक चीज़ देख सकते हो चार सौ करोड़ के आसपास के रिजर्व होने वाले, मतलब अब पाँच साल के अंदर पाँच गुना रिजर्व हो चुका है। यानी कि कंपनी के जो बिजनेस है वो भी फाइव टाइम मल्टीप्लाई हो चुका है, कंपनी की जो सेल्स है वो भी फाइव टाइम मल्टीप्लाई हो चुका है, साथ साथ कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है वो भी पाँच गुना हो चुका है, क्योंकि कंपनी के नेट प्रॉफिट से ही थोड़ी सी हिस्सा रिजर्व में डाला जाता है। साथ साथ स्टॉक जो प्राइस है वो भी आपको पाँच साल में पाँच गुना होते हुए देखने को जरूर मिल मिल गया होगा। सो अगर बात करें क्या कंपनी के ऊपर कोई कर्जे है लॉन्ग टाइम, तो एक रुपये का भी नहीं, जो कि कंपनी के लिए बहुत बड़े पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि कंपनी के ऊपर अगर एक रुपये का भी कर्जे नहीं है, यानी कि कंपनी जो कमा रही है, साथ साथ कंपनी की जो प्रॉफिट कमा रहे हैं उसके ऊपर से एक रुपये भी किसी को इंटरेस्ट नहीं देना होता है, मतलब जितने वो कमा रहे हैं वो अपनी जेब में जा रहे हैं, जो कि कंपनी के ग्रोथ के लिए एक बहुत बड़े पॉजिटिव न्यूज़ है। सो अगर बात करें कंपनी के पास कैश की, दोस्तों आप शॉर्ट टाइम बोरिंग को भी देख सकते हो, तो शॉर्ट टाइम कर्जे में वो एक, एक साल के लिए होता है, तो उसको हम ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं देते हैं। अगर बात करें कंपनी के पास क्या कैश है तो बिल्कुल है, पहले नौ सौ करोड़ के आसपास, फिर साढ़े नौ सौ, फिर तेरह सौ, फिर अठारह सौ, अब दोस्तों नियर बाई फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास हमें कैश देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत, मतलब इस बैलेंस शीट को आप five star ten star balance sheet बोल सकते हो। बैलेंस शीट दोस्तों बहुत स्ट्रॉन्ग होना यानी कि कंपनी के बिजनेस बहुत शानदार तरीके से ग्रो हो रहा है। नो डाउट कंपनी अगर इनकम करेंगे बिजनेस से तभी वो सारी चीज़ों को फुलफिल कर पाएंगे, आप ये चीज़ आप खुद से भी रियलाइज़ कर पाओगे। अगर आपकी इनकम बहुत शानदार तरीके से ग्रो हो रहा है तो नो डाउट आपके जो बैंक बैलेंस रहेगा वो भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग ही होगा। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। सो कंपनी के बैलेंस शीट तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो एक बार बिजनेस को भी देख लेते हैं। हमें तो ऑलरेडी पता है कि ये स्टॉक ब्रोकिंग है, डाइवर्सिफाइड फाइनेंशियल कंपनी, जैसे आप देख primary engage in the business of stock commodity and currency broking, तो ये चीज़ आपको ऑलरेडी पता है। अगर बात करें की पॉइंट की, जो कि the company financial product and service offering including broking service, तो बिजनेस तो हमें बिजनेस मॉडल जो है हमें मतलब सभी को पता है। लेकिन अगर बात करें एक मेन की पॉइंट के ऊपर, ग्यारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, हाई बनाए थे दो हज़ार बाईस के आसपास, जो कि मैं इससे पहले मैं इस टारगेट दे चुका हूँ, जो कि दो हज़ार से लेकर बाईस सौ तक जा सकता है। ये जैसे दो हज़ार का टॉप बनाए तब बाजार में करेक्शन है और स्टॉक में हमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला, जो कि एक नॉर्मल सी नेचर है। और लो की बात करें, अभी जो हमें देखने को मिला करंट प्राइस वो तेरह सौ साठ के आसपास। ये चीज़ें चलती रहती है क्योंकि एक mid cap small cap type की कंपनी है, तो इजीली वो तेरह सौ जाएंगे, इजीली दो हज़ार जाएंगे, आपसे अनाउंस करके वो ऊपर जाएंगे। लेकिन सबसे मेन पैरामीटर दोस्तों, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताया, मार्केट कैप सिर्फ ग्यारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, यानी कि बहुत छोटी कंपनी है। आने वाले दो हज़ार पच्चीस तीस तक ये कंपनी अगर आप ऐसे बोल सकते हो कि इस हिसाब से अगर ग्रोथ रखा तो आने वाले टाइम में पचास साठ हज़ार करोड़ की कंपनी अगर बन जाता है तो खुद सोच लेना आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो भी पाँच सात गुना हो जाएगा। इस लेवल से ऑलरेडी पाँच छः गुना कर चुके हैं, उसके बाद भी इस करंट लेवल से भी पाँच छः गुना हो सकता है। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो तभी हमें पता चलेगा कंपनी के नंबर से। तो कंपनी के जो क्यू टू का नंबर है उसकी भी डेट आ चुका है। सारे पॉइंट में डिटेल में आपको बताऊंगा कंपनी के लॉन्ग टाइम के टारगेट क्या हो सकता है। तो ये एक पैरामीटर है जो आप लोगों को पता होना चाहिए। सो कंपनी के बैलेंस शीट बहुत स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस मॉडल बहुत शानदार है, कंपनी के जो मार्केट कैप है, सारे पॉइंट मैं आपको बता चुका हूँ। अब देख लेते हैं कंपनी इनकम कितनी कर रही है। जैसे मैं आपको पहले ही बता दें, पाँच साल में कंपनी के रिजर्व हमें फाइव टाइम होते हुए देखने को मिल रहा है, तो कंपनी के ग्रोथ भी पाँच साल में पाँच गुना हो, होना चाहिए। सो आप दो हज़ार पंद्रह से आप देखना, पहले कितने अच्छे नहीं करते थे, उसके बाद अच्छे खासे हमें देखने को मिला ढाई सौ, फिर दो सौ, फिर यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिला चार सौ, सडनली आप देख पा रहे साढ़े चार सौ। तभी आपने देखा होगा रिजर्व में क्या शानदार हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इसके पीछे का रीज़न ये है, कंपनी पहले दो हज़ार बीस से पहले सिर्फ वन एटी थ्री आप बोल सकते हो साढ़े सात सौ करोड़ के आसपास कमाते थे, और सडनली दोस्तों डबल हो चुका है, फिर तेईस सौ, फिर अब पच्चीस सौ करोड़ के आसपास। सेम चीज़ें आप कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देख पा रहे हो। तो नो डाउट कंपनी की अगर इनकम बहुत शानदार होगा तो स्टॉक प्राइस आपको अल्टीमेटली ऊपर ही जाते देखने को मिलेगा। दोस्तों इस बार के नंबर के, सो इस बार के नंबर भी मुझे हमें डिसेंट देखने को मिला, क्योंकि मार्केट वाले स्टॉक है, स्टॉक मार्केट जिस हिसाब से मोमेंटम दिखाएगा, जिस हिसाब से वोलेटाइल दिखाएगा, इस स्टॉक में भी आपको उसी हिसाब से मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। तो सो आप देख पाएंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो या नेट प्रॉफिट। मैंने उम्मीद किया था कि एटलीस्ट इस लेवल तक होना चाहिए। तो इस बार के नंबर और भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है वो भी मैं आगे ज़रूर बताऊंगा। सो और एक पैरामीटर शेयर होल्डिंग पैटर्न, जो कि बहुत शानदार पैरामीटर है दोस्तों। प्रमोटर के पास फोर्टी फोर परसेंट के आसपास, एफ I S के पास दस साढ़े दस परसेंट के आसपास, डी एस के पास नौ परसेंट और पब्लिक के पास थर्टी सिक्स परसेंट। बहुत पॉजिटिव बात है क्योंकि सबके पास डिस्ट्रीब्यूट होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। सो, आज आते हैं मेन की पॉइंट के ऊपर। सो, सबसे पहले बात करते हैं आज के दिन जो आपको तेजी देखने को मिला तीन परसेंट, उसके पीछे का रीजन। उसके पीछे का रीजन है दोस्तों, आपने देखा होगा थर्टीन अक्टूबर को रिजल्ट साथ साथ डिविडेंड भी डिक्लेयर कर चुका है। तो डिविडेंड के एक्स डेट निकल के आ चुका है जो कि इक्कीस अक्टूबर। तो इक्कीस अक्टूबर दोस्तों इसके एक्स डेट है। तो इक्कीस अक्टूबर हमारे किसी काम का नहीं है, हमारे काम का है बीस अक्टूबर। तो बीस अक्टूबर को अगर स्टॉक को आप बाय करोगे, जो भी बाय करेगा इस डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएगा। लेकिन डिविडेंड के लिए स्टॉक को डिविडेंड कितना परसेंट मिलेगा, सात रुपये, आठ रुपये, दस रुपये, ये होते हैं कैपिटल गेन, जो कि एक एक लाख, चार लाख, पाँच लाख, दस लाख बनेगा। आपके कैसे बीस हज़ार दो साल में पाँच गुना हो जाए, एक लाख हो जाए, ये फोकस में आपको रखना होता है, ना कि दस रुपये बीस रुपये डिविडेंड में क्या आपके लाइफ में चेंजेस आएगा। जितने भी पैरामीटर थे हमने देख लिए, और भी बहुत सारे पैरामीटर है, कैश फ्लो, बहुत, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन उसमें हम नहीं जाएंगे। ये बाकी जो मैंने पैरामीटर दिखाया, इस पैरामीटर को देख के भी किसी स्टॉक को पिक करोगे हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपके पोर्टफोलियो में कोई गलत स्टॉक नहीं आएगा, बल्कि वो स्टॉक आपको आगे जाके टॉप पे ही ऊपर ही जाते हुए देखने को मिलेगा। सो, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया आज के दिन के तेजी के पीछे का रीज़न क्या है। अब आते हैं मेन की, की पॉइंट के ऊपर। जो लोग बहुत सारे कमेंट भी आते हैं कि एक साल का टारगेट क्या हो सकता है, खुद सोच लेना जिन्होंने आज से दो साल पहले स्टॉक को बाय किया, दो साल हुए, दो साल हुए नहीं, अभी नौ तारीख को होगा, तो दो साल पहले जिन्होंने सिर्फ दो सौ सत्तर पे स्टॉक को बाय किया, तो उनको इतना लगा था कि एक साल में पैसा डबल हो सकता है, मैक्स टू मैक्स एक साल में डबल भी हो जाए बहुत है, लेकिन एक साल के अंदर पैसे तीन गुना पाँच गुना हो चुका है। तो ये है ना, जब कंपनी अच्छे करेंगे ना, कंपनी अगर लगातार अच्छे करेंगे तो नो डाउट आप एक साल में जितना सोचोगे कि हमारे पैसे एक साल में डबल हो जाए, वो आपको तीन गुना चार गुना रिटर्न दे देगा। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। तो कंपनी के बिजनेस के ऊपर फोकस रखना चाहिए, ना ही स्टॉक प्राइस के ऊपर। तो क-, इतने मैं कहना चाहूँ, दमदार कंपनी आप जरूर होल्ड करना। तो थर्टीन अक्टूबर को इसके नंबर है, नंबर अगर अच्छा आ जाता है, मेरे एक डिटेल वीडियो जरूर आ जाएगा। नंबर देख के दोस्तों अगर फ्रेश बाय करोगे तो सबसे बेस्ट है। थर्टीन अक्टूबर का क्यू टू का नंबर है, नंबर देख लेना, उसी हिसाब से हमें बाकी सी डी एस एल और बी एस ई के लिमिट जो नंबर है वो भी हम थोड़ा बहुत उम्मीद कर सकते हैं। सो इतना कहना चाहूँगा, जिनको फ्रेश बाइंग नहीं किया अभी तक और थोड़ा सा लो रिस्क चाहिए तो क्यू टू के नंबर देख लेना और, अ, बारह दिन बाद नंबर आ ही जाएगा, तो नंबर देख के बाय करोगे तो सबसे बेस्ट है। ग्यारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, ये कंपनी आगे जाकर साठ हज़ार करोड़ की भी मार्केट कैप बन जाता है, जो कि पोटेंशियल पूरे ज़्यादा है। और स्टॉक मार्केट में जितना ज़्यादा ग्रो करेगा ये कंपनी को उतना ज़्यादा फायदा जरूर हो जाएगा। तो ये, ये जो आपके अभी लेवल देखने को मिल रहा है, यहाँ से भी पाँच सात गुना आपके पैसे ईजिली हो जाएगा। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए, होगा या नहीं होगा ये तो दोस्तों हमें नंबर ही बताएगा। तो इसके लिए थर्टीन अक्टूबर को इसको फोकस में जरूर रखना है। लेकिन जिनके भी दो हज़ार रुपये बाएंगे, एक भी शेयर लॉस में बेचने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं। The next stock है सो C D S L. So C D S L के बारे में ज़्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं, ना ही हम इसको बैलेंस शीट को देखेंगे और इसके बिजनेस मॉडल भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। कैपिटल मार्केट ये मतलब एक डिपॉजिट है, आपको अच्छी तरह से पता है, जो हम डीपी चार्जेस देते हैं वो सी डी एस एल को फायदा होता है। तो अगर बात करें मार्केट कैप की तो तेरह हज़ार करोड़ की ये भी एक मिड कैप कंपनी है। आने वाले टाइम में अभी तो सिर्फ दस करोड़ डीमेट अकाउंट एक्टिव, दस करोड़ पाँच लाख और उसमें से सात करोड़ सोलह लाख की एक्टिव डीमेट अकाउंट cdsl के पास है यूजर। तो ये चीज़ें और भी इंक्रीज होता जाएगा, क्योंकि सिर्फ डेढ़ सौ करोड़ की आबादी में से सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट भी अभी बाजार में नहीं आए, तो और भी ये चीज़ें इंक्रीज होता जाएगा और cdsl को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। सो इसकी भी एक पी एन एल देख सकते हो। ये चीज़ें मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ, ये देख लेना दो हज़ार बीस इस सौ के रेंज में हमें देखने को मिला। सडनली कोविड के बाद 200 करोड़, साढ़े तीन सौ करोड़, साढ़े तीन सौ करोड़। क्यों? क्योंकि कोविड के बाद एक साथ चार करोड़ डीमेट अकाउंट खोले गए, चार करोड़ लोग पार्टिसिपेंट एक साथ, चार करोड़ लोग पार्टिसिपेंट एक साथ किए गए। उसी वजह से स्टॉक में कंपनी के सेल्स इंक्रीज हुए, प्रॉफिट इंक्रीज हुए, साथ साथ स्टॉक के प्राइस भी आपको इंक्रीज होते हुए देखने को मिला। सो आप देख पा रहे हैं कंपनी पहले भी अच्छे नहीं करते थे, सिर्फ नीचे नीचे और नीचे, फिर क्यों सडनली तेजी है? जैसे मैंने आपको पहले बताया कोविड के बाद चार करोड़ डीमेट अकाउंट खोले गए, इसी वजह से बाजार जितना इंक्रीज होगा, बाजार में जितने ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे cdsl को इतने ज़्यादा फायदा होगा। बहुत शानदार कंपनी है, मोनोपोली स्टॉक है, जरूर होल्ड करना। फिर टॉप पे बाइंग किया ना सत्रह सौ रुपये, जरूर होल्ड करना, बिंदास। लॉस में बेचने के बारे में सोचना भी नहीं है। जब स्टॉक भागेगा बाजार में कभी ना कभी रैली जरूर आएगा, तो स्टॉक में भी आपको रैली देखने को जरूर मिलेगा, जो कि आपके लेवल तोड़ की भी आपको जरूर देगा। लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करना दोस्तों, लॉन्ग टाइम में आपको बहुत बड़े प्रॉफिट जनरेट करके देगा, जो कि आप देख पाएंगे। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और इस वीडियो को कोई पढ़ना अच्छा लगे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।